हेलो दोस्तों, Fantastic Flavour Food में आप सभी का स्वागत है। तो कभी-कभी क्या होता है कि हमारे घर में सामान रखे होते हैं, लेकिन हम सोच में पड़ जाते हैं कि सुबह नाश्ते में क्या बनाएं। तो चलिए आइए आज मैं घर के सामान से बहुत ही सरल तरीके से, आसान तरीके से आपको ये मज़ेदार सी रेसिपी बनाना बताती हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने एक कप चावल को भिगो दिया था और आधा कप चना दाल को भी बढ़िया से भिगो दिया था और ये चना दाल बढ़िया से फूल चुके हैं और एक चौथाई कप लिया है यहाँ पे मैंने उड़द की दाल। तो फ्रेंड्स, यदि आप ये रेसिपी सुबह बना रहे हैं तो रात को ये सारे प्रोसेस करके आप रख दीजिए, सुबह आपको बहुत ही आसानी होगी ये नाश्ता बनाने में। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही डिफरेंट तरीके का ये नाश्ता है। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट प्रोसेस क्या है। तो यहाँ पे हमने तीनों दाल को मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर देना है, उसका पानी अलग करके। अब यहाँ पे चार से पाँच हरी मिर्ची लेंगे, स्वाद के अनुसार तीखा ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद एक इंच अदरक का टुकड़ा ऐड किया है मैंने, तीन चार करी लहसुन के लिए है और दो बड़ा चम्मच यहाँ पे मैंने दही का इस्तेमाल किया है और एक बड़ा चम्मच पानी डाल करके हमें इसे पीस लेना है। तो मिक्सर को हमें कंटिन्यू चलाते हुए पाँच मिनट बढ़िया से इसे पीस लेना है। तो ध्यान रहे यहाँ पे हमें पाँच मिनट पीसना ही पीसना है इसे, ताकि इसमें बढ़िया सा एरेशन आ जाए और ये फाइन एकदम ये पिस करके तैयार हो जाए। तो आप देख सकते हैं ये बढ़िया से फ्लफ़ी हो गए हैं, हल्के हो गए हैं। तो इसी तरीके का टेक्सचर हमें चाहिए। तो अब इस बैटर को हम आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तो यदि आप इस रेसिपी को शाम को बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को आप सुबह से लेकर के शाम तक बढ़िया से छोड़ दीजिए। तो अब यहाँ पे हम एक बढ़िया सी चटनी तैयार कर लेते हैं। तो एक मिक्सर जार में हम लेंगे थोड़ी सी लहसुन, थोड़ी सी हरी मिर्ची, साथ ही डाल देंगे दो से तीन चम्मच के करीब, अ, मूंगफली और इसी के साथ यहाँ पे धनिया पत्ती ऐड करेंगे। साथ ही आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच नमक और दो चम्मच के करीब दही ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पानी डाल करके बढ़िया सी चटनी हम बना करके तैयार कर लेंगे। ये चटनी इस रेसिपी के लिए परफेक्ट जाती है। अब यहाँ पे मैंने देख सकते हैं आप, मैंने आलू को स्टीम किया है। आलू को स्टीम करने से क्या होता है कि इसका जो मॉइस्चर होता है वो बहुत ही कम हो जाता है, इसलिए इसका जो बाइंडिंग प्रोसेस होता है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो इसी तरीके का हमें इसमें टेक्सचर चाहिए, बहुत ज़्यादा इसमें मॉइस्चर हमें नहीं चाहिए, इसलिए मैंने इसे स्टीम किया है। तो इसे अच्छे से मैश कर लिया है मैंने। अब इसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्ची, थोड़ा सा यहाँ पे मैंने गाजर ऐड किया है, साथ ही डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक और यहाँ पे मैंने एक चम्मच ज़ीरा ऐड किया है और यहाँ पे थोड़ा सा हम ऐड कर देंगे आधा चम्मच के करीब चाट मसाला, धनिया पत्ती ऐड करेंगे और बढ़िया से इसे मिला लेंगे। तो हाँ, जब आप दाल को पीसें तब ये स्टीम करने के लिए आलू रख दें तो इससे आपका काम आसान हो जाएगा। मैंने भी बिल्कुल ऐसा ही किया था। तो लीजिए, ये आलू की स्टफिंग हमारी बढ़िया से तैयार हो गई है। इसी दौरान अब हम देख लेते हैं हमारा जो बैटर है। तो आप देख सकते हैं आधे घंटे में ये बहुत ही बढ़िया से फूल चुका है, मतलब इतना फूल गया है कि हम इस रेसिपी को बढ़िया से आसानी से बना सकते हैं। तो बहुत ही हल्का हो जाता है बैटर इस तरीके से बनाने से। तो अब यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे। तो भुना हुआ ज़ीरा मैंने यहाँ पे ऐड किया है और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो बहुत ज़्यादा मसाले भी हमें इसमें नहीं लगेंगे और आपकी ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी, बहुत ही डिलीशियस बन करके तैयार होती है। तो हमें इसे थोड़ा सा अच्छे से मिला लेना है ताकि ये मिश्रण जो है और भी हल्का हो जाए। अब यहाँ पे मैंने थोड़े से धनिया पत्ती ऐड कर दिया है और इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हमारा मिश्रण मिल गया है। अब चलते हैं इसे बनाने की ओर। तो यहाँ पे एक पैन गरम कर लेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। आप यहाँ पे बटर, घी कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बढ़िया से इसे फैला लेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे छिड़क देंगे सरसों के दाने, थोड़ा सा ही ऐड कर देंगे ज़ीरा, लगभग दो चुटकी के करीब। और इसी के बाद यहाँ पे थोड़ा सा करी पत्ता ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से तिड़कने देंगे। जैसे ही ज़ीरा और सरसों बढ़िया से तिड़क जाएगा, हम इसमें ऐड कर देंगे लगभग आधा चम्मच के करीब सफ़ेद वाला तिल। इसे बढ़िया से क्रैकल होने जाएँगे। अब इसके बाद हम इस मिश्रण को जो हमने तड़का तैयार किया है, इसे हमें इस तरीके से सेंटर में ला देना है और जो हमने मिश्रण तैयार किया था, इसे हमें इस तरीके से पोर कर देना है। अब जो आलू वाली स्टफिंग थी, उसे इस तरीके से टिकिया की शेप देते हुए हमें इसे बीच में स्टफ़ कर देना है और बस आलू की स्टफिंग को हमें इसे कवर कर देना है। बिल्कुल इस तरीके से आप देख सकते हैं, बिल्कुल सैंडविच की तरह हमें इसे बना लेना है। अब इसे ढक देंगे और ढकने के बाद लो फ्लेम पे हमें इसे पकाना है। तब तक पकाइए जब तक कि नीचे का जो सरफेस है वो गोल्डन ना दिखने लगे, क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा होता है तो ऊपर वाला सरफेस सीखने में थोड़ा सा टाइम ले सकता है, इसलिए आप ये सारा प्रोसेस लो फ्लेम पे ही करिएगा ताकि जो हमारा बढ़िया सा नाश्ता है वो जले नहीं। तो एक बैच को तैयार होने में लगभग तीन मिनट लग जाते हैं। तो इस तरीके से आप दबाते हुए सेक लीजिए ताकि चारों तरफ से हमारा जो नाश्ता है वो बढ़िया से सेक करके तैयार हो जाए। ये देखिए, है ना बहुत ही टेम्पटिंग, देखने में कितना मज़ेदार, खाने में तो और भी लाजवाब है। इसी तरीके से आप इसे बना करके बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं और चाहे तो आप इसे अपने हस्बैंड के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, उन्हें भी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए मैं आपको एक और तरीका बताती हूँ। सेम बैटर में थोड़ा सा आप पानी डाल दीजिए, थोड़ा सा इसे पतला कर लेंगे और इसके बाद हम एक तवा गरम करके इसे डोसा इस तरीके से बना लेंगे। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, हल्का सा ऑयल को स्प्रेड कर देंगे ताकि चारों तरफ से बढ़िया से सिक सके। अब जो आलू की स्टफिंग हमने बना के रखी थी उसे हमें इसके ऊपर स्प्रेड कर देना है। आप आलू की स्टफिंग डाल दीजिए, चाहे तो प्याज टमाटर काट करके ऐड कर दीजिए। अब यहाँ पे थोड़ा सा गन पाउडर छिड़क देंगे ताकि खाने में और भी मज़ेदार लगे। और बढ़िया से ये हमारा डोसा भी सेम बैटर से बन करके तैयार हो गया है। तो आपको जो रेसिपी पसंद आती है आप वो सेम बैटर से बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देखा आपने, घर के रखे कुछ ही सामान से हमने इतने मज़ेदार से नाश्ते बना करके तैयार कर दिए हैं।
आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, यकीन मानिए टेस्ट की गारंटी तो मैं आपको देती हूँ, इतना ये टेस्टी बन करके तैयार होता है। पूरी तरीके से अंदर से पका हुआ और मज़ेदार टेस्टी, खाने में बहुत ही मज़ेदार। आई होप आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और यदि आप इस रेसिपी को फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री होता है। तो मिलते हैं कल सुबह नौ बजे ठीक इसी तरीके की एक और मज़ेदार और simple recipe के साथ। तब तक इस रेसिपी को बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। मिलते हैं, टेक केयर एंड बाय।